हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है विकास। आज की इस वीडियो में हम जानेंगे Whatsapp Ka Notification Kaise Chalu Karen, यानी व्हाट्सएप के नोटिफिकेशन ऑन कैसे किए जाते हैं। आइए जानते हैं। तो यहाँ पे मेरे पास दूसरा फ़ोन है, मैं इसमें करता हूँ। देखिए मैंने करा, मैं यहाँ पे भेजता हूँ इस फ़ोन से इस फ़ोन में, मैं करता हूँ हेलो और सेंड किया। देखिए मैंने व्हाट्सएप किया और ये पहुँच भी गया, पर इस पर मुझे कोई नोटिफिकेशन नहीं मिला। मैं कोई फ़ोटो भी भेज सकता हूँ यहाँ पे, जैसे कि ये वाला, तो भी मुझको यहाँ पे कोई भी व्हाट्सएप नोटिफिकेशन नहीं मिल रहा। अब मैं इसे ओपन करूँगा तो आ रहा है, देख सकते हो। तो इसकी सेटिंग कैसे करें बताता हूँ। तो सबसे पहले अपना व्हाट्सएप खोल लीजिए। व्हाट्सएप खोलने के बाद आपको मिलेगी ऊपर तीन डॉट, इस पे जाइए, सेटिंग्स पे जाइए और आपको मिलेगा यहाँ पे नोटिफिकेशंस, इस पे चले जाइए। यहाँ पे तीन डॉट पे टच करिए, रीसेट नोटिफिकेशन करिए और रीसेट कर दीजिए और चेक करिए कि नोटिफिकेशन आता है कि नहीं। तो यहाँ पे मैं चेक करता हूँ तो मेरे पास अभी भी कोई नोटिफिकेशन नहीं आया, क्योंकि मेरे फ़ोन में सेटिंग से बंद है ये। अब आपको अपने फ़ोन में दूसरे तरीका देखिए, व्हाट्सएप पे लॉन्ग प्रेस करिए, आपको मिलेगा ये वाला निशान, इस पे जाओगे ऐसा पेज मिल जाएगा। अगर आपको ये पेज नहीं मिल रहा, आपको दिक्कत आ रही है, तो आप अपने फ़ोन में सेटिंग्स ऑप्शन को ढूंढिए, आपको आपके फ़ोन में ऐप्स ऑप्शन मिल जाएगा। ऐप्स ऑप्शन को ढूंढिए और आपको मिलेगा मैनेज ऐप्स या ऐप मैनेजर या सी ऑल ऐप्स भी मिल सकता है। यहाँ पे आके व्हाट्सएप को सिलेक्ट कर लीजिए। व्हाट्सएप मेरा नीचे की तरफ है, आपके फ़ोन में भी नीचे की तरफ ही होगा। व्हाट्सएप पे आते हैं और यहाँ पे आपको मिल जाएगा नोटिफिकेशंस। तो ये रहा नोटिफिकेशंस, ढूंढ लीजिए ऊपर या नीचे और चालू कर दीजिए इसको। और कोई अगर आपका बंद होता है यहाँ पे, इसको भी चालू कर दीजिए और यहाँ पे एक बार अपने फ़ोन को बंद करके चालू कर दीजिए और अब आपके पास व्हाट्सएप से नोटिफिकेशन आने लग जाएंगे। मैं भेजता हूँ यहाँ पे हाई मैसेज, देखिए आ गया है राहुल वर्मा का। मैं दोबारा भेजता हूँ यहाँ पे हेलो का मैसेज, तो हेलो लिखता हूँ, देखिए हेलो का मैसेज भी आ जाएगा। अभी मेरा फ़ोन साइलेंट पे है, मैंने बंद कर रखी है इसकी आवाज़, मैं आवाज़ तेज़ कर देता हूँ जैसे इसकी। तो यहाँ पे अब मेरे पास नोटिफिकेशन आराम से आएगा, कोई दिक्कत नहीं आएगी। देखिए शायद आप समझ गए होंगे। अगर आपको वीडियो पसंद आई है, वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।